अस्सलाम वालेकुम friends, welcome to my plant world. Friends, मैंने कल परसों कुछ प्लांट्स की shopping की थी, तो आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ वही प्लांट्स शेयर कर रही हूँ। इसमें से कुछ तो मैंने फ्लावरिंग प्लांट्स लिए हैं और कुछ परमानेंट पेरिनियल प्लांट्स हैं। तो सबसे पहले मैं आपको जो मैंने फ्लावरिंग प्लांट्स लिए हैं वो आपके साथ शेयर करती हूँ। तो फ्रेंड्स, ये देखें, ये जो सबसे पहले मैंने फ्लावरिंग प्लांट लिया है ये मेमिलस है और विंटर का फ्लावरिंग प्लांट है। बहुत ही खूबसूरत फ्लावरिंग प्लांट है। हमारे यहाँ अभी तक नर्सरीज़ पर आ, समर की कोई वैरायटी नहीं आई, तो इसलिए फिर मैंने कहा चलें ये मेरे पास नहीं था विंटर में, तो मैंने ये परचेज़ कर लिया। इस एक पॉट में मैंने ये दो प्लांट किए हुए हैं, एक ये येलो है और एक ये ऑफ वाइट वाला है। बहुत खूबसूरत प्लांट है और बहुत ही प्यारी इसमें फ्लावरिंग है। इसके बाद नेक्स्ट जो मैंने फ्लावरिंग प्लांट लिया है वो है ये डायंथस। डायंथस में बहुत ही खूबसूरत कलर्स आते हैं और ये देखें ये चार इंच के पॉट में एक प्लांट लगा हुआ है और ये इसका एक कलर है जो कि मैजेंटा और पिंक का सा शेड है। इसके अलावा मैंने इसमें ये दूसरा कलर लिया है, जी जी को सिंगल कलर है, इसमें शेडेड कलर नहीं है, और एक ये वाला कलर है। फ्रेंड्स, मेरे पास कार्नेशन के प्लांट्स थे, डायंथस के नहीं थे, तो इसलिए मैंने ये तीनों डायंथस भी परचेज़ किए। इसके तीनों के कलर्स मुझे बहुत ही खूबसूरत लग रहे थे। और इसके बाद जो मैंने नेक्स्ट फ्लावरिंग प्लांट लिया है वो बहुत ही खूबसूरत प्लांट है और मुझे ये बहुत ही अच्छा लगा। और फ्रेंड्स, ये है प्रेम्यूला टच मी के नाम से ये प्लांट है और इसमें ये देखें अभी ये न्यू कुछ इसमें से फ्लावरिंग स्पाइक्स निकल रही हैं। ये बहुत ही प्यारा है, बहुत खूबसूरत प्लांट है और अभी तो खैर इसका भी सीज़न एंड होने वाला है, लेकिन ये देखिए इस पर कितनी हैवी फ्लावरिंग हुई थी और इसकी बहुत सारी फ्लावरिंग स्पाइक्स हैं। ये बिल्कुल जेरेनियम की तरह ही इसमें ये फ्लावरिंग स्पाइक्स निकलती हैं और इसमें से देखिए मोस्टली में से फ्लावर्स जो हैं वो स्पेंड हो चुके हैं। अभी मैं इनको कट कर दूंगी जितने भी स्पेंड फ्लावर्स वाली हैं, और जिसमें अभी थोड़ी सी फ्लावरिंग है उसको रहने दूंगी, ताकि फिर जो अभी इसमें मैंने देखा था कि इसमें भी न्यू न्यू शूट्स निकल रही थी। अब जैसे ये वाला है इसको मैं बिल्कुल ही कट कर दूंगी। और ये देखें ये अभी इसमें काफ़ी फ्लावरिंग है, अभी फुल फ्लावरिंग पे है ये। तो इसी तरह से बहुत सारी इसकी न्यू न्यू स्पाइक्स निकल रही हैं, तो जब मैं इनको कट कर दूंगी तो फिर जो बाकी इसकी स्पाइक्स हैं उनको सारी ताकत मिलेगी और वो फिर ग्रो करेगा। तो होपफुली ये इसको मैं इस सीज़न बचा सकूं, तो ट्राई करते हैं। फ़िलहाल मैंने ले लिया, बहुत ही खूबसूरत लगा मुझे। देखिए आप भी कितना खूबसूरत है, बहुत अच्छा लग रहा है देखने में इसके कलर्स।
और उसके बाद ये नेक्स्ट जो मैंने प्लांट लिया है, ये ली, ये है हेलीक्राइसम का, या जिसे हम स्ट्रॉ फ्लावर या पेपर फ्लावर भी कहते हैं। और इस पर भी अभी न्यू न्यू बर्ड्स बन रही हैं और लेकिन इसके भी काफ़ी सारे फ्लावर्स खिल चुके हैं। ये मैंने चार पांच प्लांट्स लिए हैं और एक एक सिंगल स्टैम्प पे अभी एक ही एक फ्लावर है और बाकी जो हैं वो अभी खिल रहे हैं। इसको मैंने रिपोर्ट कर दिया है और इसके बाद ये ये पॉट है एक जिसमें मैंने ये तीन प्लांट इसके ग्रो किए हैं और ये ये पॉली बैग्स में थे, इसलिए मैंने इनको रिपोर्ट कर दिया था। कुछ मैंने साथ में पॉट्स भी ख़रीदे थे। ये जो पॉट्स आप देख रहे हैं न्यू पॉट्स हैं, ये मट्टी वाले टेराकोटा के। और उसके बाद ये देखें, ये कुछ फोलिएज प्लांट्स में से सबसे पहला प्लांट जो है ये स्पाइडर प्लांट ही उन्होंने कहा है। अभी इसे मैंने रीपॉट नहीं किया, अभी ये इसी अपने ही नर्सरी वाले पॉट में ही है और इसको मैं निकालूंगी तो पता चलेगा कि ये वाकई में स्पाइडर प्लांट है या कोई और प्लांट है। तो जब रिपोर्ट करूँगी तो पता चलेगा। वैसे इसकी जो लीव्स हैं वो काफ़ी सख्त सी हैं। ये देखें फ्रेंड्स, ये जो प्लांट है ये है हेड्रा आईवी, या जिसे इंग्लिश आईवी भी कहा जाता है। ये बहुत खूबसूरत प्लांट है और मुझे बहुत अरसे से इसकी तलाश थी और अभी ये मुझे नर्सरी से मिला तो मैंने इसे फ़ौरन परचेज़ कर लिया। ये वो सेकुलेंट वाला नहीं है, थोड़ी सी सेमी वुड सी इसकी स्टेम्स हैं और ये एक क्लाइंबर है। बहुत खूबसूरत लगता है देखने में। और ये मैंने इसे भी अभी नर्सरी पॉट में ही रहने दिया है और मैं इसे चेंज भी नहीं करूँगी क्योंकि अभी मौसम नहीं है। और उसके बाद नेक्स्ट ये देखें, ये खूबसूरत सी ड्रेसिना की वैरायटी, ये है ड्रेसिना मार्जिनाटा। इस प्लांट को भी मैंने रिपोर्ट कर दिया है और ये देखें, ये टेराकोटा के पॉट में ही मैंने इसे रिपोर्ट किया है क्योंकि ये इसमें अच्छा ग्रो करेगा। मेरे पास ऑलरेडी ड्रेसिना की दो वैरायटीज़ हैं लेकिन ये वाली नहीं थी। इसके बाद नेक्स्ट देखें, ये प्लांट है सॉन्ग ऑफ इंडिया, या जिसे ड्रेसिना रिफ्लेक्सा कहते हैं। ये भी बहुत खूबसूरत प्लांट है और इसमें भी देखें इसकी तीन ब्रांचेस थी और ये पॉली बैग में था, तो इसलिए मैंने इसे भी फ़ौरन रिपोर्ट कर दिया है। इसके बाद जो ये जो नेक्स्ट प्लांट है, तो फ्रेंड्स ये इस प्लांट का नाम है क्रोटन। देखिए क्रोटन में अभी काफ़ी सारी न्यू न्यू शूट्स जो हैं वो आ रही हैं। मेरे पास ऑलरेडी क्रोटन के दो तीन प्लांट्स थे, लेकिन इस दफ़ा विंटर्स में वो तीनों के तीनों ख़त्म हो गए। तो होपफुली अब ये प्लांट मेरा अभी सर्वाइव करे और इसकी अच्छी ग्रोथ हो, तो इसलिए फिर मैंने ये क्रोटन भी परचेज़ कर लिया। फ्रेंड्स इसके बाद ये जो नेक्स्ट प्लांट है ये है फिडल लीफ फिग।
इस प्लांट को मैंने ये जो जिस नर्सरी पॉट में आया था, बड़ा सा ये प्लास्टिक के नर्सरी पॉट में है, इसको मैंने इसी में रहने दिया है। और अभी मैं इसको रिपोर्ट भी नहीं करूँगी, जुलाई में इंशाल्लाह मैं इसको रिपोर्टिंग करूँगी इसकी। ये बहुत ही खूबसूरत प्लांट है और मुझे काफ़ी अरसे से इसकी तलाश थी। हमारे यहाँ नर्सरी पर आमतौर पर ये प्लांट अवेलेबल नहीं होता, तो जैसे ही मुझे ये प्लांट नज़र आया तो मैंने इसे फ़ौरन परचेज़ कर लिया। ये बहुत ही खूबसूरत इंडोर प्लांट है। इसके लीव्स देखें कितने खूबसूरत हैं, बहुत प्यारे। और इसके ये जो कुछ ओल्डर लीव्स हैं ये थोड़े थोड़े से येलो हो रहे हैं। और फ्रंट से देखें और अगर इसको मैं आपको बैक से भी दिखाती हूँ तो ये देखें ये इस तरह से। लेकिन कोई बात नहीं, अच्छी बात यह है कि इसके ये जो न्यू लीव्स हैं ये बहुत फ्रेश और हेल्दी हैं, तो होपफुली ये बहुत अच्छा चलेगा। इस प्लांट को परचेज़ करके मैं बहुत खुश हूँ। तो फ्रेंड्स ये देखें, ये मेरे सारे प्लांट्स की शॉपिंग है जो मैंने अभी इसमें इस दफ़ा परचेज़ की है, क्योंकि अभी हमारे यहाँ समर की कोई भी चीज़ें नहीं आई, यही सारे विंटर की फ्लावरिंग प्लांट्स थे और बाकी एनुअल प्लांट्स थे। तो होपफुली फ्रेंड्स आपको आज की ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.